पैसर आज की जो क्लास होने वाली बहुत इंट्रस्टिंग बहुत इंपोर्टंट यानि पूरा चेप्टर आज की क्लास पर डिपेंड है जिसने पहली से नहीं देखी दूसरीटी तीसरी नहीं देखी या जिसने सारी देख ली और आजail की नहीं देखा तो समझेगं उसको क्या deduction दिया गया कैसे deduction दिया जाता है सारी बातों का discussion करेंगे इसके अंदर सर या interest की क्या बात करें हम हम 24 की ही बात कर लेते हैं हम 24 section की ही बात कर लेते हैं सर section 24 basically section 24 जो जाना जाता है न वो जाना जाता है हमारा deduction के point of view से section 24 जो जाना जाता है वो deduction के point of view से माना जाता है और बोला गया के house property की आप सारी income निकालते हो सर आप निकालते हो GAV और GAV में से whatever amount empty आपने paid किया है तो empty minus कर देते हो इसके बात बसता है NAV सरकार ने बोला के इस NAV value पे आपको text देना है लेकिन जितने भी SSC थे उन्होंने opposed किया सर अपोज क्या क्या कहा के सर NAV जब आपने निकाल लिया है माल लेते हैं आपने पचास 5 लाग या 7 लाग 10 लाग रुपय अगर NAV निकाल लिया तो उन्होंने कहा कि सर इसमें से मुझे अब कुछ चीज़े minus करने देना चाहिए गौर्णमेंट ने बोला क्या minus करने बोला कि हमारे कुछ खर्चे हैं वो खर्चे minus करने दीजिए जैसे हम white wash कराते हैं हम tab change करवाते हम electricity का काम करते हैं यानि किरायदार जो रहते हैं न किरायदार बोलते हैं हमारे मकान का जो repair करवाना है वो हमारे जिम्हदार है किरायदार नहीं कराके देगा हमें कोई door खराब होगे हमें door change करवाके देना है electricity का कोई point खराब होगे हमें ठीक करके देना है यानि हमारे जिम्हदार है तो हमारे खर्चे हैं आपने तो 10 लाख रुपे प्योर इंकम निकाल लिया जो खर्चें वो माइनस नहीं किया तो हमें सर यहां से खर्चे को माइनस करना देना चाहिए गौर्मेंट ने का ठीक है सर हम आपको खर्चा माइनस करने देंगे तो गौर्मेंट इसके लिए लेके आई सेक्शन 24 सब सेक्शन A बोला चलिए अब आपको हम माइनस करने देंगे उसको स्टेंडर डिड़क्शन का नाम दिया गया standard deduction sir standard deduction जो दिया गया न वो बोला गया sir आप 30% minus कर सकते हैं off na यानि बोला कि आपको हम minus करने देंगे ऐसा कि नहीं कि minus करने नहीं देंगे लेकिन हम 30% हम दे देंगे इक खटा क्योंकि मैं हमारे लिए ये बड़ा सरदर्दी है हमारे लिए बड़ी मुसीबत है कि कौन कितना खर्चा कर रहा है जादा कर रहा है कम कर रहा है तो उसको determine करना उसको check करना बड़ी सरदर्दी है हमारे देश की अवादी कितनी है इतने सारे अवादी है इतने सारे SSC है हर किसी का अगर हम bill देखने बैठ गया तो हमारे income tax तो कभी कोई भरा ही नहीं जाएगा तो एक तो दे दिया आपको 24A में किसलिए दे दिया गया सर ये आपके जितने भी खर्चे होते हैं एक्स्ट्रा एक्स्पेंस के लिए ये क्यों दिया गया सर ये दिया गया एक्स्ट्रा एक्स्पेंस के लिए जैसे point number one repair के लिए जो आप करा रहे हो repair point number two repair में सब कुछ आ गया आपको एक दे दी आ गया अब मुद्दे की बात आती है कि questions के अंदर आपको confuse करने के लिए repair देगा कि honor ने repair कर आए तो उन सभी को क्या करके चलना है ignore क्योंकि उसके बदले हमें क्या मिल चुका है 30% समझे बाता यानि अगर सवाल के अंदर question के अंदर बोलता है कि MV दे रहे हैं, FR दे रहे हैं, S.A.R. दे रहे हैं और repair करवाए, electricity bill पे किया है, water bill पे किया है, बहुत सारी चीजे बता है इसके साथ, तो electricity bill water bill, repair, tab change, electricity, switch change, अगर ये सारी खर्चे दे रखे हैं, तो सार इनको क्या करेंगे, आप ignore, क्योंकि उसके बदले क्या मिल गए, आपको 30% फिर लोगों के पास घर जो था वो हर किसी के पास घर नहीं था गवर्मेंट ने कहा कि भाईया, आपको income को कम करने का, हमने आपने एक option ढूंड़ा, दूसरा हम दे रहे हैं, आप अपनी income को कम कर लीजिए बोला कम कर लेंगे, कैसे कम कर लेंगे, बोला कि अगर आप अपना घर को बनाएंगे ना तो हम आपको माइनस करने दे देंगे लेकिन घर को बनाईएगा तो आप लोन लेके बनाईएगा तो यानि आप लोन लेके अगर घर को बनाते हैं या लोन लेकर के घर खरीदते हैं या लोन लेके रिपेर करते हैं तो सरकार का इसमें बड़ा फाइदा हुआ अगर हम लोन लेंगे तो हमारा banking का benefit होगा या नहीं होगा होगा सर, एक तो हमारा bank के अंदर क्या होगा सही से काम होने लगेगा, loan लोगे क्योंकि bank का खर्चा कैसे चलता है, loan से चलता है दूसरा, जैसे ही आपने loan लिया, तो आप क्या करोगे घर को construction करोगे या बना बनाया घर खरीदोगे आप बना बनाया घर भी खरीदते हो जैसे फ्लैट वगएरा होता है तब भी और आप बनाते हो तब भी जैसे ही आप घर बनाना चालू करोगे न यहाँ पे labor की जुरत होगी यहाँ पे cement की जुरत है यहाँ पे bricks बहुत सारे material की जुरत है यानि बहुत सारा अब जो cement factory है उसके अंदर labor की जुरत पड़ेगी जहाँ पे इटे bricks बगएरा बन रहे हैं वहाँ पे जुरत पड़ेगा तो government को economic को revival करने के लिए कुछ ना कुछ ऐसा point करना पड़ता है जिसस तो वहाँ पे उस जगह पे आपके दो चीजे payment होती है जिसे हम EMI बोलते है ना equal installment तो उसके अंदर एक आपका principal amount होता है एक आपका interest amount होता है बोला गया principal amount को तो हम ATC में deduction दे देंगे वहाँ भी minus करो और interest को हम एक नया section introduce कर रहे हैं वहाँ पे दे देंगे 24 B के अंदर यह B ऐसे bracket में रहेगा ठीक है ना B bracket में रहेगा यानि 24 subsection B में आपको किसका deduction दे देंगे interest का लेकिन बसरते आपको घर जो बनाना है वो कैसे बनाना है loan ले करके तो यहाँ पे government ने ज्यादा से ज्यादा जो काम किया वह infrastructure पे सोचा लोग जितना ज्यादा पैसा लेके investment करेंगे तो सारा circulate हो जाएगा तो एक government का planning था तो जब starting में government आई थी तो government की जो government सबसे ज़्यादा जो government था वो था हमारा Congress की सरकार तो उन्होंने क्या कर रखा था 30,000 रुपए का deduction दे रखा था interest का सिर्फ और सिर्फ 30,000 रुपए का तो जब बीजेपी की government आई तो उसने इस limit को क्या कर दिया revise कर दिया क्योंकि 1999 में जब अटल विहारी वाजपाई government में आए तो बीजेपी Congress की सरकार थी तो बीजेपी की सरकार ने जब बोला तो बोला कि क्योंकि जब कभी भी कोई government आता है तो वो अपना manifesto देता यानि बत example केजरीवाल अगर उनने पूछो के आपको सरकार बनाएंगे तो क्या करोगे हम बिजली फिरी पाने फिरी दूसरा कोई उसके पास option नहीं है उस टाम पे तो केजरीवाल खेर नहीं थे अब आगए भाई बीजेपी बीजेपी को बोला कि भीया आपको अगर हम सरकार बनात अगिर अफ्तार में तो 1999 से पहले हमारा यूपीय की कॉंग्रेस सरकार थी 1999 के बाद बीजेपी की गवर्मेंट आई जो अटल भीहरी वाजपाई प्रधान मंतरी बने उसी टाइम की देन है कि जो नोईडा पूरा देख रहे हो ना नोईडा उसी टाइम से या फिर बन के तैयार अब बिल्डर बोल रहे हैं इसे बिकवा भी दो गौर्मेंट ले के आई फिर इसकी मोला के भाईया जो तुम्हें पहले 30,000 रुपए का डिड़क्शन कितने का कर रहे हैं डेड लाग का अब तुम्हारे डिड़क्शन कितनी कर देते हैं लोन लो और सस्ते से सस्ते रेट पे हम लोन दिलवाएंगे और फ्लैट खरीदों क्योंकि एक तरफ बिल्डर को पैसे दे के बिल्डिंगे तो बनवा दी अब उसको बेचना भी था बेचने के लिए पब्लिक को ओफर दिया और लोन देके करा और वहां पर लिमिट कितना कर दिया उन्होंने ब बढ़ाके कर दिया 2,000,000 डि डेक्ष्ट के लिए कितना कर दिया तो हम आज के प Isabaki क्या समझने वाले हैं सर 24 में कुछ समझने और समझाने लाइक है ने 24 बी कि कब कभ लोन लिया गया तो कितना लून डेक्षण में मिलेगा समंझ में आरे बात मुद्य की बात यह क्या है अगर आपको पांस सवाल दे दो तो पांस सवाल में फटा फट देख की बता दो कि इसका जीए भी यह होगा कोई दिमाग तो लगाना नहीं है बस amount देखा जीए भी दिमाग लगाना पड़ेगा कहां सर 24B के अंदर interest के अंदर कितना interest minus करने दिया जए तो simple सी बात है 24B के अंदर दो पांट दिखा गया दो पांट क्या था सर अब उस पूरे points को मैं एक बार आपको समझा देता हूँ 24B क्या कहता है और कुछ एक point था जिसको हमें ध्यान में भी रखना है सर यह पूरा हमारा है 24B सर क्या कहता है 24 कहता है 24B interest on loan taken for construction यह repair of house 24B कहता है कि आपको loan जो लेना है वो या तो आप construction के लिए लीजिए या खरीदने के लिए लीजिए या repair के लिए अब loan दो तरीके के इंसान हो सकते हैं एक तो मैं अपना घर personal बनवा रहा हूं और मैंने loan लेके बनवाया या हो सकता है कि एक मैंने loan लेके घर बनवाया और घर किराये पे हैं दोनों possibility हैं तो अब यहां पर मुद्दे की बात है दो point हो सकता है when house is self occupied तब और when house is let out तब जब house हमारा let out होगा ना तो उसका मतलब क्या एने भी वहां पर zero हो सकता है क्या बताइए नहीं कुछ न कुछ तो होगा सरें भी कुछ न कुछ तो रहेगा तो जब आपका house let out है तो no limit वहां पर कोई limit नहीं रखा गया sir यानि किसका limit नहीं ही रखा गया sir full interest allowed as deduction in 24 B वो लगया कि घर अगर आप किराये पर दे रखा है और फिर आपने कोई करजा वगयरा ले रखा और करजा लेना सिर्फ एक ही परपस के लिए घर बनाने के लिए यह नहीं कि आपने करजा ले लिया और उस पैसे को आप कहीं और यूज कर रहे हो तो आपका ऐसे allowed नहीं होगा यानि जो लोन लिया वो घर बनाने के लिए या घर खरीदने के लिए होना चाहिए तो बोला गया कि अगर आपने मकान मान लेते हैं कि एक फ्लोर किराये पर दे रखा है मैंने डिसाइड किया कि मैं चार फ्लोर और बना लेता हूं पैसे तो आई रहा है एने वी तो है है तो उस हिसाब से वहाँ पे एने वी जीरो नहीं है तो ऐसे सिचुएशन में अगर घर लेट आउट है और उस घर के लिए आपने लोन लिया है तो इंट्रस की डिडेक्शन कितनी मिलेगी तो गवर्मेंट ने बोल दिया कि कोई लिमिट नहीं है अब पांच लाग रुपे का ब्याज पे करोगे पांच लाग रुपे माइनस कर लो अब सवाल आता है सर माइनस कर लो माइनस कर लो कहां से माइनस कर करने की बात कर रहे तो एक बार मैं छोटा सा फॉर्मिट बना दूँ जिससे कि आपको क्लियर हो जाए सबसे पहले होता है MB MB के बाद क्या होता है FR FR में से दोनों जो इसके बाद क्या होता है SR और SR इन सब में से माइनस करने के बाद आ जाता है NAV और NAV जो होता है उसके अंदर से दो चीजे माइनस करना लावड है नंबर 1 24A जो कि 30% है और नंबर 2 दूसरा जो हमें मिलता है डिदेक्शन के लिए वो मिलता 24B जो करें इंटरेसे और इंटरस का डिदेक्शन है या प्रिंसिपल सा नहीं है अगर मैंने एक variety किस्त दिया जिसमें से बीस अजार और टяж अजार प्रिंसिपल है तो 24 बी में क्या डिड़ेक्षिन मिलेका। सबस्क्राइब एसे सिचूएशन में हम देखेंगे कि आपने लोन कब लिया है। अगर आपका घर जो है, वो self occupied है, तो हम चेक करेंगे सर, क्या चेक करेंगे सर, कि आपने loan लिया कब है, अगर self occupied है, तो इस situation में deduction will be allowed, या तो deduction आपको मिलने वाला है सर, दो लाग का, या मिलने वाला है कितने का, 30,000, कब दो, कब 30, या तो आपने loan लिया होगा, 1,4,2,1999 से पहले, या फिर loan लिया होगा, 1,4,1999 के बाद, अगर 1,4,1999 से पहले आपने loan लिया, तो loan लिया होगा, दो परपास होगा, या तो आपने लिया होगा construction के लिए, या फिर repair के लिए, construction या purchase, तब तो सर, UPA की government थी, और UPA की, बीजेप कॉंग्रेस की गौवर्मेंट थी उस टाइम पे कितने maximum लिमिट थी सर्क किसी काम के लिए लो आपको 30,000 रुपए का maximum deduction दे दिया जाएगा यानि आपने अगर लोन ले रखा है सर किस लिए लोन लिया है लोन घर बनवाने के लिए लिया हो चाहे घर रिपेर के लिया हो और ल लिमिट कर सकते हैं कोई लिमिट नहीं है यह लिमिट जो है बच्चे भूल जाते हैं इतनी बार यह लिमिट को याद करना पड़ता वह भूली जाते हैं कहीं maximum लिमिट भी है तो यहां पे कितना है maximum limit 30,000 और जो रेंटीड घर है वहां के लिए लोन ले रखा है तो कितना maximum limit है कोई लिमिट नहीं है सर इसके बाद वेन आपने लोन लिया है आफटर 1499 के बाद तो गौर्मेंट है कर दिया कि रिपेर कराओगे तो रिपेर कराओगे तो हम कम डिड़क्शन देंगे लेकिन अगर आप घर खरीदोगे या घर बनवाओगे तो डिड़क्शन कितना कर लियागे आपको मैक्समाम 2,00,00,00 कर दिया गया अगेन देखिए फटा फट से आपने लोन दो परपस के लिए होगा या तो लिया होगा आपने अपने self occupied घर के लिए या लेट आउट लेट आउट घर के लिए है तो इंटरस का कोई ज़ंजटेन हैं इंटरस टोटल जाए गर आपका 30 अब ये 2 लाग के limit maximum है आपके दो घर के लिए Lon लो तीन घर के लिए Litोन सबकर मिलाख़ के दो लाख है aggregate पहले क्या था कि हम आने एक हर लिया वो भी self-occupied दूस्रा घर लिया व भी self occupied इसके लिए बी लोन लिया इसके लिए भी लोन लिया यहां भी 2,00,00 का deduction ले रहा हूं यहां भी 2,00,00 का deduction ले रहा हूं तो government ने last year इसको revise कर दिया और बोला के भई आप total देंगे हम आपको 2,00,00 तो एक concept था situation में 23 में then more than two house more than two house तो वहां पे interest का interest का point वहां पे है इसलिए हम उसे बाद में करेंगे पहले यह कर रह कुछ बातों का यहां पे ध्यान रखना है जो कि मैंने note में mention कर दिया है sir loan taken for house किसके लिए लेना है सिर्फ घर के लिए if fresh loan taken for both interest allowed मान लेते हैं एक loan चल रहा है इस loan का rate महंगा है इस loan को चुकाने के लिए मैंने एक और loan ले लिया तो दो-दो interest जा रहा है एक पुराने वाले loan का एक नए वाले loan का तो दोनों का interest हमें allowed हो जाएगा as a deduction समझ में आ रही आपको बात मैंने एक loan लिया 20 लाक रुपए का 20 लाक का loan लिया उस time पे rate बड़ा महंगा था वो 10% पर था अब 5 साल बात किसी bank ने offer दिया कि आपका loan मेरे पास convert करवा लिजिया आपको 7% दिना अगर आप payment करते हो बैंक में गए manager से बोले मेरा loan पास करवा तो आपको 20,000 दे दूँआ 10% दे दूँआ तो यह जो भी commission brokerage आप banker को दे रहे हो यह deduction allowed नहीं होगा आपका खर्चा जरूर यह allowed नहीं होगा अगर आपने लेट payment किया मैंने point नहीं लिखा आपका EMI bounce हो गया तो EMI bounce होने के बाद तो आप सभी को पता ही है EMI आपने नहीं भरा तो क्या लगता है penalty लगता है तो आपने जब आगे payment किया तो interest भी pay किया principal भी pay किया और penalty भी pay किया तो उस penalty का deduction नहीं मिलेगा सिर्फ ब्याज का deduction मिलने वाला है interest allowed on paid as well as due एक बात यहां ध्यान देने वाला है जो हमारा municipal टेक्स था आप payment करोगे तभी deduction मिलेगा लेकिन interest में यह applicable नहीं होता interest के अंदर आपने payment किया हो चाहे ना किया हो तब भी आपको deduction claim कर सकते हो 24B में again बताईए अगर आप जवाब दीजे comment में भी आप सब भी बताईए कि अगर मैंने loan लिया है मेरा घर rented है ठीक है मैं example ही ले लेता हूँ ताकि आप मुझे जवाब देना चलिए सर मैंने loan लिया है और house क्या है rented है सर बताईए का जवाब और मेरा 50 लाक रुपे का loan है EMI मेरा 10 लाक रुपे का गया जिसमें से 4 लाक रुपे का interest ऐसा example ले रहे हैं और 6 लाक रुपे का principle है अब बताईए interest कितना deduction मिलेगा 4 लाक या maximum limit 2 लाक फटा फट बताईए 4 लाक रुपे कुछ बच्चे भी 2 लाक कह रहे हैं कुछ बच्चे 4 लाक कह रहे हैं तो यहाँ पर कितना मिलेगा चार लाग सर चार लाग वैसे तो दो लाग दो लाग कर रहे थे बड़ी देर सब चार लाग क्यों क्योंकि ये घर rented है लेट आउट है अगर यही मैं कर देता self occupied तो आपका भले ही चार लाग का ब्याज आपने ने पेमिंट किया बट डिडेक्शन विल बी अलावड और ले टू लैक रुपे सब्जक मैक्सिमम ठीक है क्लियर है यह वाला पॉइंट आपको इसके अंदर मुद्दे की बात और सबसे बड़ी टेंशन पता है कब आती है और लोगों ने क्या पोस्ट किया ध्यान से सुनना कि गवर्मेंट ने रूल बनाया ठीक है भाई रूल बनाया अब बताईए मुझे बड़ा असान सा सवाल क्या घर रातो रात बन सकता है कि टाइम लगेगा इट विल बी टेकिंग टाइम कि सर कितना टाइम लगेगा बताते हैं अभी सर रातो रात घर नहीं बनाया जा सकता बड़ी सीधी सी बात है घर बनाने में साल भर भी लग सकता है छे मैने भी लग सकता है दो मैने भी लग सकता है पांस साल भी लग सकता है दस साल भी लग सकता है मैंने देखा हुआ है एक अभी यहां पर building बन रहा है जहां nearby मैं नेताजी सुवासपलेस में आपने देखा होगा साइध आप बचपन से देख रहे होगे बड़े होगे अभी तक नहीं बना जो PP GLS के साथ में नहीं बना अभी तक हो तो मैं तो उसको देख रहा हूँ 12 साल से अभी तक तो नहीं बनाओ तो बहुत टाइम भी लग सकता है government ने बोला कि आप loan लेके काम करिये मैंने loan लेके एकदम अच्छे से काम करना स्टार्ट किया मान लो loan मैंने ले लिया सर 14 2015 में loan ले लिया government ने का loan लो और हम आपको देंगे deduction मैंने को रहा बड़ी अच्छी बात है loan लेने के बाद हम deduction के लिए eligible है तो अब तो deduction मिलेगा हमें और income tax return फाइल करने गए देखिएगा हुआ क्या 2015 का जो date complete होगा वो होगा 31 मैं 31 तीन 2016 में गया और 16 में मैंने बोला सर हम आप फाइल करना जा रहे हैं अपना return और 15 में लिया थोड़ा लंबा सा प्रोजेक्ट था मैंने commercial purpose के लिए अभी ना तो किराये पे कुछ भी नहीं है अभी थोड़ा लंबा प्रोजेक्ट है और जो मैंने घर जो लिया था ना plot अभी plot पे स्रिफ और स्रिफ बस नीवी डाली है और थोड़ा सा wall boundary type का मैंने डाल दिया है थोड़ा सा boundary type का डाला है हुआ नहीं एक साल इतना ही काम चला कोई भी reason हो सकता है मैं गया सर मुझे मैंने कहा अभी घर किराए पे तो है नहीं तो सर इसका मेरा salary से income था पांच लाक और मैंने बोला सर HP से income मैं बता देता हूँ मेरा घर किराए पे नहीं है तो GAV क्या NAV क्या जाएगा जीरो क्योंगी किराए पे तो है नहीं अभी तो under construction है जीरो और मैंने कहा 24 A माइनस करूँगा मैं बोला करो जीरो मैंने बोला 24 B भी माइनस करूँगा मैं क्योंकि लोन लेने का मतलब क्या banker बोलेगा अभी घर नहीं बना तो ब्याज मत दो बेंकर क्या कहे का लोन लिया तो भी या ब्याज चालो हो गया इस साल इस साल में मैंने ब्याज का payment किया सर वर ब्याज का payment किया 50,000 ठीक है और मैंने 50,000 यहां से माइनस कर लिया तो मेरा माइनस का 50 आ गया या फिर मैं थोड़ा और इंटरस्टिंग कर दूँ मैं इसको 5,500,000 कर देता हूं और यहां पर मेरी income कितनी आ जाएगे सर 5,000 अर मैं बोलूगा सर मैं आपको क्यूं टेक्स दूँ मेरी income कितनी है 500,000 रुपए क्यूंकि 50,000 तो देखो मेरा आपने बूला अपने बोला अच्छा भाई घर दिखाओ मैंने बोला यह रहा बन रहा है अभी चल रहा है इसके लिए लोन लिया सारे सेर्टिफिकेट दिखाए उसने बोला घर दिखाओ मैंने बोला यह घर तो है बोला सर आप एक बार सेक्शन 23 सेक्शन जो चार्जबिलिटी का 22 पढ़िए वहाँ पर बोला गया घर होगा और उसका तभी आपका हाउस प्रोपटी के इंकम के अंदर काउंट होगा अगर घर होगा तभी इंकम हाउस प्रोपटी के अंदर काउंट होगा यह तो आपका घर ही नहीं है घर का मतलब चत भी होना चाहिए पूरा कंस्ट्रक्ट होना चाहि मैंने बोला सर घर नहीं है तो क्या गर नहीं है तो हाउस प्रपटी इंकम कौँ सी हाउस प्रपटी नहीं जब हाउस प्रपर ध। तो 24B कहां से आएगा 24B तभी जिन्दा होगा जब आपके पास घर होगा नहीं तो 24B नाम की कोई चीज नहीं है यानि गौवर्मेंट ने मुझे ये माइनस करने नहीं दिया और मेरी इंकम 5,50,000 पर मैं टेक्स देने के लाइबल हो गया आप बताईए कहीं न कहीं ये गलत है गलत है तो लोगों ने इसका बहुत अपोस किया कि भी ऐसे थोड़ी होता है आपने लोन दिलवा दिये और डिदक्शन के टाइम पर आप हमें दिखा रहे हैं section 22 लोन तो दिलवा दिया लेकिन डिदक्शन के टाइम पर आप सेक्शन 22 का हवाला दे रहे हो घर नहीं है अब 5 साल मेरे मकान को बनने में लग जाएगा तो उसके हिसाब से क्या 5 साल तक मैं अपना इंटरस्ट बेकार जा रहे हैं मेरे लोन ले रखा है आपको सबसे बड़ी चिंता किसकी थी आपकी सेलरी इंकम थी 5,5 लाक उसके लिए आपने गवर्मेंट से कोई लड़ाई जगड़ा नहीं किया सर्फ 5,5 आपकी टेंशन है कि आपको 24 भी मिला या नहीं मिला क्योंकि हाउस प्रोपर्टी नहीं है आपके पा आपका हम अपने सेक्शन 22 के अंदर कोई चेंजिस तो नहीं लाएंगे लेकिन हम ये प्रोमिस करते हैं कि आप जितना भी ब्याज पेमिंट करोगे जितना भी आप ब्याज का पेमिंट करोगे उस ब्याज का हम आपको बाद में बेनिफिट देंगे लेकिन अभी तो बेनि सतरा खतम हुआ मेरा ये एक अत्यस थीन दो हजार अभी तक घर नहीं बना तिरिफ घर का नीवी है और थोड़ा बहुत चत वज़ारा बनाना चालू चल रहा एक साल नहीं मिला सर इंट्रस इसके बाद हम फिर आगे गए हमारा अगला डेट आ गया अगला साल आ गया क्या गय और खतम कब होगा एक चार दो हजार उन्निस को खतम होगा सर जो ये वाला साल था ये वाला साल जो है क्या इसमें आपने ब्याज पेमिंट किया है जी हाँ ब्याज पेमिंट किया है बिलकुल पेमिंट किया है कितने का ब्याज पेमिंट किया है सर यहाँ पे भी मैंने पच ब्याज पेमिंट किया है कितने 30,000 का यानि घर बनानी finally मेरा घर जो है वो बन के तयार हुआ 15 अगस्त 2018 में यानि आजादी वाले दिन घर बन के finally मेरा तयार हो गया और ये रहा मेरा घर घर बन के तयार हो गया अब समझिएगा बात को 15 अगस्त को घर बन के तयार हो गया यानि 14 2019 से लेके 31,03,2020 में हमारा घर बन के तयार है बहुत बच्चों को ये थोड़ा सा doubtable रहता है लेकिन समझ जाओगे तो कोई doubt नहीं रहेगा यहाँ salary income salary income कितनी थी मेरी 5,50,000 और मेरा 24B जो कि मैं interest का as a minus benefit लेना चाहता था 50,000 नहीं दिया क्या बोल के नहीं दिया क्योंकि आपका घर नहीं बना ठीक है सर्थ अगले साल जैसे आएं फिर से मेरी income salary income मान लेते हैं मेरा 6,00,000 minus मैं करने के लिए गया 24B का deduction लेके negative लाना चाहता था फिर से government ने क्या मुझे deduction दिया होगा नहीं दिया होगा सर फिर नहीं दिया मुझे अब अगले साल आ जाते हैं अगला साल कहां से कहां तक है सर यह रहा यह छोटा सा बना रखा है मैंने यह है फिर से मैं salary payment करने गया होगा और salary के बाद अभी भी फिलाल कहां से कहां था एक चार से यह 30,000 अभी भी घर नहीं बना थोड़ा सा हम pending छोड़ देते है नहीं 17, 18 और 18 और 19 अच्छा 19 में बना होगा बिल्कुल बिल्कुल राइट राइट 19 और 20 ठीक है तो सर यहां पे इस वाले साल में भी हमारा घर नहीं बना पहले पिछला क्लियर करेंगे यानि सर इस सेशन के अंदर इस डूरेशन में हमारा घर नहीं बना तो इंटरस नहीं मिला इस डूरेशन में भी हमारा घर नहीं मिला तो इंटरस का डिड़क्शन नहीं मिला और इस डूरेशन में भी इस duration में भी हमारा घर नहीं बना तो interest का deduction अब रही बात इस duration की बात करते हैं सर कौन से duration की बात कर रहे हैं इस duration की घर बन गया मैं गया सरकार्स के पास salary पांच लाख और इस साल का जो ब्याज है इस साल का ब्याज है मान लेते हैं के 50,000 और मैंने बोला less HP income HP से मेरा loss है सर और 24B के अंदर और 50,000 सरकार ने कहा कि भाई हमने आपको हर बार समझा दिया है कि घर बने तब आना आपका घर बन गया है तो मैंने इस साल में का सर घर बन चुका है डिड़क्शन ले चुके हैं गवर्मेंट आए की देखने के लिए वेरिफाई करने के लिए घर है या नहीं है घर है या नहीं है है घर तो घर है तो इस साल तो डिड़क्शन ले लिया अब ध्यान से सुनिएगा 15 से 16 मैंने कुछ डेट गलत लिख दिया बच्चे बोल रहे हैं 16 से कुछ बच्चे कह रहे हैं तो यह रहा यह 31 सत्रा ठीक है और मैं साफ साफ डेट कर देता हूँ तो कि आपको क्लियर विज्वल हो फिर आप से एक सवाल पूछा जाएगा अब यह सत्रा के बाद यह भी सत्रा आ जाएगा है ना यह भी क्या आएगा एक चार सत्रा और इसके बाद यह वाली जो डेट है यह आएगा 33 यह थोड़ा छोटा बन गया ना कोई बात ने हैं समझ में आना चीए 18 यह थोड़ा गैप कम रह गया 18 अब यह क्या आएगा एक चार यह लो 18 और यह आएगा हमारा अब जो पहले लिखा था 18 देख लो भई डेट एक बार सही लिखा ही नहीं लिखा यह आएगा 19 डेट देख लो एक बार कुछ बच्चे डेट को कैच कर रहे हैं वैसे तो समझने का कॉंसेप्ट था 15 से 16, 16 से 17 17 से 18, 18 से 19 यानि सर एक डेट को मैं एक डेट की मैं बात कर रहा हूं सर कौन सी डेट की बात चल रही है ध्यान दीजेगा मैं बात कर रहा हूं सर यहां से यहां तक घर बनके तयार नहीं हुआ इंटरस का डेट्चन नहीं मिला यहां से यहां तक घर बनके तयार नहीं हुआ इंटरस का डेट्चन नहीं मिला यहां से लेके यहां तक घर बनके तयार हुआ interest का deduction नहीं मिला घर किस दिन बनके तयार हुआ, sir घर तयार हुआ इस दिन बनके यानि साल में स्टार्टिंग में नहीं MID में तीन मेने, चार मेने कभी भी और इस साल में जब घर बनके हमारा तयार हो गया है तो ऐसे सिचुएशन में इस साल का deduction मिला या नहीं मिला, सर मिल गया, इस साल का डिड़क्शन मिल गया, इस साल का हमें इंटरस्ट का डिड़क्शन मिल गया और कोई दिक्कत नहीं हुई, अब यहां पे मुद्दे लड़ाई की बात क्या होगी, आपको अफसोस कौन से इंटरस्ट का होगा, आपके इंटरस्ट मैं ब तो आपका number one point डाल देते हैं नहीं तो दो बार है न 50 द तू पॉइंट थी पॉइंट और फॉर पॉइंट आपके पास चार जगह इंटर्स्ट हैं आपको किस इंटर्स्ट का दुख है और किस इंटर्स्ट के लिए सरकार से बोलोगे कि इसका benefit मुझे मिलना चाहिए कितने point क के बोलोगे आप, बताइए कितने पॉइंट के बोलोगे, पहले फर्स्ट पॉइंट के लिए सरकार से बोलोगे कि मुझे इंटरस का बेनिफिट मिलना चाहिए, बोलेंगे, second point के लिए बोलेंगे क्या, बोलेंगे, third point के लिए बोलेंगे क्या, बोलेंगे, fourth point के लिए बोलें है थोड़ा सा एक बार और मैं फिर एक example लेता हूँ फिर मुझे बताईएगा जिसका जब तक ये example clear नहीं होता तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा चलिए सर एक और example ले लेते हैं थोड़ा ये मैं सब हो गया कोई बात नहीं एक और example लेते हैं आपके लिए मैं सारी बाते लिखूँगा आप ध्यान दीजिएगा एक साल अब थोड़ा gap दे के लिख लेते हैं न एक चार दो हजार अठारा और यहां कहीं 31,3 चले पूरा डेटी लिख देते हैं एक चार दो हजार उन्निस एक चार दो हजार बीस एक चार दो हजार एक्किस और सर ये 31,3 देखते हैं आपको कितना समझ में आए जिसको नहीं समझ में आया और ध्यान से देखना है सर जिसको समझ में नहीं आया उसे और कॉंसेंट्रेट करके देखना है ठीक है सर अब यहां से यहां तक घर मेरा बनके complete मैंने बोला नहीं हुआ सर यहां से जब स्टार्ट हुआ साल यहां से यहां तक यहां भी घर complete नहीं है सर यहां से यहां तक भी मेरा घर completed नहीं है यहाँ पे मेरा घर complete कब हुआ सर यहाँ पे घर मेरा बन गया है इसको ध्यान दीजिएगा मैं दो बार इस example को करवा रहा हूं ताकि आप भूलो न यहाँ से यहाँ पे हमारा घर complete हुआ है और तारिक क्या है सर एक जनवरी एक जनवरी 2022 एक जनवरी 2022 में मेरा मकान बनके तयार और हम रहने के लिए रेडी है ठीक है अब हम बात करें सर क्या बात करना है सर यहाँ पे मेरा जो interest था वो 20 अजार था यहाँ पे जो मेरा interest था वो 30 अजार था यहाँ पे जो मेरा interest था वो 5000 था या मान लेते हैं 50,000 था कोई भी एक example लेना है ऐसा मत बोला सर भी आज कैसे बढ़ रहा है ऐसा तो होई नहीं सकता तो example है example में कुछ भी हो सकता है और यहां पे जो interest है वो मान लेते हैं 40,000 था ठीक है? अलग-अलग interest है 20,000, 30,000, 40,000 मेरा हाँ या ना में जवाब दीजिएगा मेरा हाँ या ना में जवाब दीजिएगा फटा-फट comment में भी बताईएगा इस साल जिस पे cross लगाया इसका मतलब घर बना नहीं है मैं यहां पे गया house property की मतलब कि अपना income निकालने तो क्या मैंने 24B का deduction claim कर लिया होगा या नहीं किया होगा सर नहीं किया यानि सर ये मुझे 24B का deduction मिल जाना चाहिए था जो कि था 20,000 का जो कि मुझे नहीं मिल पाया तो सरकार ने मेरे 20,000 रुपे के deduction नहीं दिया भी सर यहां पे भी मैं tax भरने के लिए गया और जब मैं यहां पे tax भरने के लिए गया तो बताईए salary income तो लिखा मैंने माल लेते हैं 5,50 minus मैं करने के लिए गया अब ध्यान दिजए कुछ बच्चे सोचेंगे 24B कैसे minus करने गया HP के अंदर 24B का loss करके 30,000 रुपे क्या सरकार ने यह मुझे allowed कर दिया होगा नहीं किया होगा कोई बच्चा बता सकता है के सर यह 30,000 रुपे का interest allowed क्यों नहीं किया होगा क्योंकि घर नहीं बना क्योंकि section 22 कहता है कि आपका घर, property house property होना तो 22 के हिसाब से घर नहीं और 22 नहीं क्योंकि 22 तो बोलता है house property इसे बोलेंगे 22 फुल्फिल नहीं करोगे तो house property की income भी नहीं होने वाला, ठीक है चलिए सर, मैंने दो चीजे sacrifice कर दिया सर यह 20,000 रुपे का भी benefit नहीं ले पाए, सर इस 30,000 रुपे का भी benefit नहीं ले पाए बड़ा दुख है कि दो बार हमारे benefit नहीं ले पाए अब आ जाते हैं यहां यहां उमीद है कि मिल जाएगी मेरा salary income था 5,50,000 और फिर मैंने HP का loss दिखाया क्यों loss आये 24B के according मेरा interest का और मैं 50,000 का benefit लेना चाहता हूँ क्या सरकार हमें allowed कर देगी सर सरकार फिर से allowed नहीं करेगी सर हमें इसका भी allowed नहीं करेगी यानि सर हमारे 30, 20 और 50 एक लाख रुपे तक का मेरा जो पैसा था ब्याज का जो सरकार ने मुझे promise किया था 24B में देंगे deduction लेकिन एक लाख रुपे तक कतो सरकार ने दिया ही नहीं लोन लेके हम बैठे हैं चलिए सर अगले साल आ जाते हैं अगले साल आ जाते हैं मैंने salary पांच लाख पचास हजार और HP का loss मानते हुए मैंने 24B का deduction ले लिया सर 40,000 रुपे अब भी सरकार क्या कहने वाली है क्या 24D का deduction जो B का 24B का deduction जो है देगी या नहीं देगी चुछ देगी सर योकि घर है यानि ये वाली देदेगी यानि आपको tension है सर यानि यहां से लेके यहां तक का जो ब्याज बनता है उस ब्याज का deduction आपको नहीं मिला इसके लिए आप सरकार से लड़ाई कर सकते हैं कि यह मिलना चाहिए जो आप नहीं दे रहे हो गवर्मेंट ने बोला ठीक है भाई हम आपको डिडेक्शन देंगे और आप क्लेम कर सकते हो बड़े इजीली लेकिन इतना सारा इकटा करके एक बार में तुम हमारे उ एक लाग तो बोला इसको हम आपको बेनिफिट देंगे पांच सालों में वन बाई फाइव में यानी आने वाले सकसीडिंग फाइव येर में और सकसीडिंग क्या यहीं से यहीं से जिस साल से आपका घर बना है उसी साल से आपको गिल लीजिए एक साल यहो गया हाँ दो वो इंट्रस्ट है जब आपका घर बना नहीं था तब के इंट्रस्ट का बेनिफिट दिया जा रहा है और जब घर नहीं बना होता तो बोलते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरिड उसे क्या बोलते हैं प्री कंस्ट्रक्शन पीरिड का मतलब वो ब्याज है जिसका बेनिफिट आ जनवरी में बना है तो यहां से यहां तक का हो गया ना प्रीकंस्रक्शन पीरिड प्रीकंस्रक्शन जब घर बना उससे पहले का प्रीकंस्रक्शन लौ कहता है भाई मैं तुम्हें यह नहीं बोल रहा है घर बनने से हमारा कोई लेना देना नहीं है जिस साल का आपने इंटरस का benefit नहीं लिया, उसे बोल रहे हैं pre-construction period, ना कि आप बोलो के sir, घर अब बना है, इससे पहले का PCP, यानि pre-construction period मानेंगे तो यहाँ पे pre-construction period कहां से कहां तक होगा, 14-2018 से लेखे 14-2021 ने 21 तो नया साल हो गया, यानि इससे just before 31-3, 2000 21-21, यानि sir, जिस साल हमारा घर complete हो जाता है, whatever किसी भी time complete हो रहा हो, उससे पहले वाला ये वाला जो area हमें नजर आता है, ना कि sir, ये भी तो घर नहीं बना, लेकिन ये pre-construction period का part नहीं माना जाएगा, क्योंकि ये वाला interest का benefit आप ले चुके, तो pre-construction period आप word देखोगे, pre-construction period, तो समझ में आता है भाईया, घर बनने से पहले जितना समय है, वो pre-construction period है, लेकिन ऐसा नहीं है, जिस समय का आपको interest का benefit नहीं मिला, उसे बोलेंगे pre-construction period, और उसका interest कितने सालों में आपको दिया जाएगा, 5 सालों में बराबर बराबर आपको आगे आने वाले upcoming year के अंदर दे दिया जाएगा, तो ये सारी बाते कहा है, 24B चल रहा है तो सर, यहाँ पे हमें इस साल में deduction में 40,000 लेने जाओंगा, लेकिन 40 नहीं मिलेगा मुझे इस साल में मिलेगा 20,000 एक्स्ट्रा वाला यानि total, 60,000 माइनस कर पाएंगे हम, समझ रहे हो बात को आप, कितना माइनस कर पाएंगे 40,000 तो current year का interest, और बाकी का पुराने वाला जो चलता आ रहा है उस interest को भी हम क्या करेंगे माइनस करेंगे, हाँ 2,000,000 से उपर जाएगा या 2,000,000 से कम होगा वो depend करेगा कि घर किराये पे है या घर क्या है आपका self-occupied उसके उपर depend करेगा totally तो पहले यहां तक देखिए आपको क्या समझ में आया किस समय को हम pre-construction period कहेंगे main ये मुद्दा सबसे important इसके उपर अलग से बच्चों का सवाल रुकता है ना तो सिर्फ इसी section के वज़े से रुकते हैं बाकी house property में कोई भी ऐसा section नहीं है जो आपको रोक पाए अकेला जो law है वो यहीं पे है जो सबसे ज़्यादा tension देता है आपको सर ये 2,000,000 के साथ में entry करेंगे नहीं 2,000,000 total मिला के है अगर आपका मानलो pre construction period आपका 1,60 का बन रहा होता और ये 40 का तो total मिला के 2,000,000 है ऐसा ना समझे current year का 2,000,000 और PCP का अलग से नहीं total मिला के ये 2,000,000 रहने वाला है अगर self occupied है तो सर ये 40,000 के बाद अलग से करेंगे बिल्कुल 40,000 के बाद हम अलग से करेंगे इसका deduction यानि total मिला के मैं कह दो भई ये 60,000 एक साथ माइनस कर दो कभी भी examiner नहीं बोलेगा ये 60,000 कैसे लिखे या मुझे बताओ एक छोटा सा एक सवाल ले लेते हैं इस पर ताकि आपको और clear हो जाएका सवाल कैसा पूछा जाएका और हमें जवाब कैसा देना है ठीक है न तो हमने सर हेडिंग डाला था pre construction period सबसे पहले दिमाग में डालना है pre construction period क्या होता है चलो इस वाले सवाल में बता दो pre construction period किस डेट से लेके किस डेट तक होगा एक अप्रेल दो हजार पंदरा से लेके दो हजार ठार इसमें घर बना नहीं है क्या इसको PCP में लेंगे हम नहीं क्योंकि यहां तो आज का benefit मिल चुका है चल यह सर आगे चलते हैं एक सवाल देखते हैं आपकी किताब का सवाल है यह और याद रखिएगा 24B new rhythm में नहीं मिलता 24B new rhythm के according नहीं मिलेगा old में मिलेगा new में नहीं मिलेगा तो सवाल कुछ ऐसा ही आपके latest book के अंदर यह given है मैंने in fact इसलिए illustration number भी change नहीं करता मैं so that आपको थोड़ा सा clear हो और दिक्कत ना हो ठीक है सवाल हर किसी को साफ साफ दिख रहा है जिसके पास किताब है उसको भी कोई दिक्कत नहीं जिसके पास नहीं है सवाल सामने है हर किसी को पता चल जाएगा ठीक है चलिए सर पढ़ लेते हैं question कहता है यह SSC has one house property वसंत कुझ में Delhi में ही है he stay with his family in his house अपने घर परिवार के साथ रह रहा है यह जो भी SSC है the rent of similar property is neighborhood आज पढ़ोस वालों का 56,000 रुपे महीने का है सर the per annum साल का है कहता है the municipal value 28,000 municipal tax paid in respect of that property are 5,000 including 1,000 earlier year सर 5,000 का payment किया 1,000 पुराना payment किया तो कितने का deduction मिलेगा 4 का या पूरे 5 का बताइए कितना municipal tax में मिलेगा जवाब देजिए फटा-फट line पढ़िये सामने कितना मिलने वाला है पूरे 5,000 रुपे का मिलेगा क्यूंकि बोला गया तो जितना payment करोगे सारा मिल जाएगा ठीक है सर आगे question में कहता है the house was construct 1998 में और loan taken था 1998 में था construction के लिए और loan taken था HDFC bank से during the previous year 2021 the SSC refund ये हाँ 0 है refund करता है 2,80,000 which include 2,18,000 as current year का interest आपका 2,18,000 current year का interest है compute the income from house property income from house property करना है if SSC आपका does not opt new regime new regime 115 BAC जो है ये new regime है तो इसने opt नहीं किया और एक बार बोलता है opt करें तो क्या होगा what would be your deduction amount if interest on loan taken after 1,4,2009 के बाद हो तो क्या होगा property completed December 2010 property complete हो गया 2010 यानि loan लिया loan लेने के बाद property कब complete हो चुका है हमारा 2010 पहले वाले case में property कब complete हुआ बस ये बताए कि इसने loan लिया इस date पे HDFC से complete कब हुआ नहीं हुआ तो सबसे पहले common sense लगा फटाफट से format बना लेते है MB और ये ले लेते है दोनों चीजे बढ़ा simple सा सवाल है यहां पे PCP का कोई जवाब ही नहीं मतलब PCP का कोई काम ही नहीं है सर PCP का क्यों कोई काम है अभी देख लेते हैं यह हम कर लेते हैं old वाले से यह new वाले से सबसे पहले लीजिए सर FR sorry MB अब ध्यान से देखिएगा ना तो यह घर किसके लिए था सर self occupied या किराये पे सर self occupied है तो इसका मतलब सर मैं सीधा NAV ना कर दूँ भाईया neighborhood क्या बोल रहा है municipal value क्या बोल रहा है यह सब ख़तम क्योंकि self occupied NAV 0 minus क्या करेंगे नहीं NAV 0 आ गया यानि MT भी था क्या MT minus करना था इसमें self occupied में MT minus करने नहीं दिया जाता अब आ जाते हैं सर 24 A के उपर जो कि नहीं मिलेगा अब आ जाते हैं 24 B जो कि हमारा old rhythm में मिलेगा और new में नहीं मिलेगा सर इसने loan कब लिया था पहला point पहले दूसरा point बिल्कुल अलग separate question है loan कब लिया था 1999 से पहले और interest कितना paid किया उसने current year में 2 लाक तो सर माइनस कितना करे 30 अजार तो यहाँ पे हमारा HP income आ जाएगा माइनस का 30 अजार और यहाँ कुछ भी नहीं रहेगा 0 रहेगा सर माइनस 30 अजार करके फाइदा बिल्कुल फाइदा रहेगा क्योंकि हमारे पास इसका benefit दूसरे income से set of करने में आएगा जो कि एक chapter है set of and carry forward जिसमें सीखेंगे हम कि एक के loss को दूसरे income से कैसे हम compensate कर पाएंगे यह तो हो गया सर सवाल number 1 का point का और यह सवाल number 2 तीसरा point कहता है कि आप मान लो मान लो आपका interest जो है आपका घर complete हुआ 2010 में और loan लिया 14 2009 के बाद तो सर तीसरे सवाल का जवाब आपका यहाँ पे भी again NAV क्या रहेगा 0 रहेगा NAV minus 24 A और minus 24 सर 24 A तो फिर 0 और 24 B अब यहाँ पे क्या pre-construction period निकाला जाएगा तो जवाब है सर pre-construction period तो अगर construction से पहले लिया तो definitely question क्या कहता है कि घर complete आपका होता है 2010 में और loan कब लिया आपने इस rate पे अब यहाँ पे interest rate वगएरा नहीं है सीधा flat आपको यह rate दे रहा है कि 2,18,000 तो आप minus कितना कर पाओगे examiner ने ब्याज calculate करके दे दिया अभी जो हमने यह चीज़े सीखा था ना पीछे कैसे करेंगे यह होगा आगे जाएगा पीछे जाएगा जब आपको ब्याज निकालके ना दे हमें ब्याज निकालना पड़े तब यह काम कर रहा है अगर examiner हमें ब्याज निकालके दे दे तो कोई tension ही नहीं है तो यहाँ पर सरजवाब आ जाएगा हमारा 2,00,000 that's it हमारा answer done HP हमारा और यह भी क्या है सर negative में loss में ठीक है चलिए एक और सवाल देखिए क्या doubt है पहले 30,000 माइनस करने दिया गया क्योंकि loan taken if before before loan taken हो 1999 तो 30,000 maximum limit है चाहे किसलिए भी हो चलिए एक सवाल और इस सवाल में सारा calculation हो जाना चाहिए rate दे रखा है क्या नहीं दिया चलो एक और सवाल ले लेंगे चलिए सार चलिए question में क्या कहता है illustration are on a house property डेली 60% property आपका let out 15,000 per month 40% self occupied तो जब सर ये आपका जो है वो किस बेसिस पे है सर area तो area के case में सब कुछ बट जाएगा हमारा यानि सर क्या क्या बटेगा यहाँ पे देखा जाए तो हमारा बटने वाला है 60 परतीशत और 40 परतीशत 60, 60% क्या है let out और यह क्या है एसो यानि self occupied कहता है compute his income from house property following information submitted particular में आपको given है MB दे रखा है house का MB, MB कितना है? 2,00,00,00 तो हमें इसे बाटना पड़ेगा क्योंकि आपको याद है मैंने बताया था कि जब कभी भी इस तरीके का situation आता है तो सब को हम percentage ratio में बाट देते तो बटेगा ये 1,20,000 80,000 इसके बाद F.R 2,00,00 22,000 रुपे महीने की बोल रहे है यहाँ पर कुछ नहीं बोला तो इसका मतलब सर ये होगा 22,000 गुणा में 12 जो की क्या निकल के आएगा बताइए फटा फट 2,00,00 सर 264 को दो रेशो में बाट दीजिए 40 और 60 क्या आगया 150 और 158 और अगला हाँ जी ठ्यान दीजिए क्या हो गया आगे देखिए फेर रेंट के बाद इस्टेंडर रेंट पे आजाते हैं 20,000 महीने का सर ऐसार है तो 20,000 महीने के हिसाब से देखा जाए तो 240 240 को बाट दीजिए रेशो में 144 और कितने 96 सर आगे आ जाते हैं मुनसिपल टेक्स पेट 30,000 सब कुछ बटेगा सब कुछ तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम क्या निकाल ले सर सबसे पहले निकाल लेजिए आप एक्सपेक्टेड रेंट एक्सपेक्टेड रेंट में देखा जाए किता है जी मैंने किराय पे चड़ा है 15,000 रुपे महीने के हिसाब से यहाँ पे कुछ होगा ने इन दोनों में से जो भी हायर बनेगा उसको नाम दे देंगे ग्रॉस अन्वल वेल्यू यानि जी यह भी यहाँ पे अठारा और यहाँ पे तो अलावड ही नहीं है तो सर यहाँ पे मुनसिपल टेक्स पेड करने के बाद आ गया एन ए बी 162 अब सर माइनस करेंगे हम यहाँ पे 24A जो की एक स्टेंडर डिडेक्शन और माइनस करेंगे 24B सर 24A 162 का क्या आता है हमारा बताईए कितने परसेंट सर 48600 आ गया है यहाँ और इसके में तो मिलेगा नहीं क्योंकि जीरो पहले से ही है अब आगे बात करते हैं कहता है इंटरस और मनी बोरोड परचेज हाउस पपरटी विच एक्वाइड इन 2010 में 2010 में लिया था उसके उपर हमने इंटरस पेमिंट किया calculate करके दे रहा है that is 180 तो 180 माइनस करेंगे लेकिन दो सेक्षन में बटेगा यह 180 तो 180 का आपका 60% क्या आएगा एक लाग और दूसरे का 70 अगर यह घर हुआ अगर यह घर हुआ रिपेर के लिए लून तो सर यहां कितना मिलेगा अगर रिपेर के लिए हुथा तो यहां पे तो 108 ठीक है क्योंकि लेट आउट है लेट आउट में कोई limit decided नहीं है लेकिन अगर रिपेर के लिए होता तो यहां 72 जा रहा है तो यहां कितना मिल जाता maximum limit लग जाता कितना 30,000 रुपे का लग जाता क्या यहाँ पर घर किसलिए लिया है कहता है interest on borrowed for purchase of house तो repair के लिए तो है नहीं अब taxable आ जाएगा income हमारा income from IHP कर रहा हूँ income from house property बताइए minus करके यह तो 72 और यह स्रिफ 2400 5400 देखिए यह दो डिजिट आया है 5400 positive 72,000 negative पूछा गया कि आप बताइए total house property income क्या होगा तो हम लिखेंगे computation of IHP income income from house property house जो कि आपका है self occupied वहाँ से 72,000 negative house जो कि यह let out वहाँ से 5400 positive total income बताजीजिए taxable income बताइए minus कर दीजिए 72 में से 54 तो 62,000 66 66 यही आएगा यह था हमारा इसका सवाल एक और सवाल देखेंगे पहले इसमें देख लीजिए कोई दिक्कत यह नेगिटिब गाद इसमें टेक्स देना नहीं है हम income सेट अफ करेंगे एक और सवाल लेंगे पहले यहाँ देख लीजिए हाँ देखो self occupied में 0 ही लिया है करेंगे लिया है